आप सभी सुनने वालों को मेरा प्रणाम। हर व्यक्ति विशेष के शरीर में जो तिल हैं वो कहीं ना कहीं उनके स्वभाव और व्यक्तित्व के बारे में बताते हैं और कई बार ये तिल हमें ये भी बताते हैं कि हमारा आने वाला भविष्य जो है वो कैसा होगा। तिल एक प्रकार के संकेत है हमारे सामुद्रिक शास्त्र में और आज हम बताएंगे आपको 8 से 10 तिलों के बारे में। तो आइए शुरू करें। तिल के बारे में बात करने से पहले एक बात और जान लीजिए कि 12 से ज़्यादा तिल शरीर में अगर हों तो ये बहुत अच्छे नहीं माने जाते। 12 से अंदर तिल या लगभग 12 तिल शरीर में अच्छे माने जाते हैं और जिन लोगों के 12 से कम तिल होते हैं यही शुभ माना जाता है। कान के ऊपर के हिस्से में जिन लोगों का तिल होता है ऐसे लोग बहुत ही गुस्से और नखरे वाले होते हैं। ऐसे लोगों को जल्दी गुस्सा आ जाता है। ऐसे लोगों में थोड़ी ईगो प्रॉब्लम होती है। ये अपने आप से ज़्यादा समझदार किसी को भी नहीं समझते क्योंकि ये जो भी बोलते हैं वो हर बार सही जाता है, इसलिए ऐसे लोगों में ईगो प्रॉब्लम थोड़ी बढ़ जाती है और ऐसे लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अलग हटके होता है, इसलिए इन लोग जल्दी शॉर्ट टेम्पर होते हैं और इनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। कान के बीच के हिस्से में जिन लोगों का तिल होता है ऐसे लोग बहुत ही ईमानदार होते हैं और ये लोग हमेशा समाज को लेकर चलते हैं। ये लोग काफ़ी सोशल भी होते हैं और हमेशा इस बात का ध्यान रखते हैं कि किसी भी तरीके से इनके नेम फेम में कोई भी बात नहीं आना चाहिए। इन लोगों को बहुत बुरा लगता है कि अगर इनकी दोस्ती टूटे, ये हमेशा अपने दोस्तों को साथ लेकर चलते हैं और हमेशा बहुत ही खुश मिजाज टाइप के लोग माने जाते हैं। कान में जो बीच के हिस्से का तिल है ये आदमी को बहुत ज़्यादा सामाजिक बनाता है। कान के निचले हिस्से में जिन लोगों के तिल होते हैं ऐसे लोग बहुत ही भावुक और इमोशनल होते हैं। ऐसे लोगों को डील करना बिल्कुल आसान नहीं होता क्योंकि हर चीज़ इमोशन से जोड़ कर देखते हैं। ऐसे लोगों को अगर आपने कुछ तेज़ी से बोल दिया है, तेज़ चिल्ला के बोल दिया तो ये बहुत जल्दी बुरा मान जाएंगे। साथ ही साथ इनकी जो लव अफेयर्स के मामले होते हैं इनमें इनको हमेशा धोखा खाने को मिलता है क्योंकि ये लोग हमेशा इमोशनली हर चीज़ को देखते हैं और बहुत जल्दी लोगों से अटैच हो जाते हैं। कान के अगर पीछे के हिस्से में तिल है, मतलब अगर हम कान देखें और हमें तिल नहीं दिख रहा और पीछे के हिस्से में कहीं पर भी तिल है तो ऐसे लोग बहुत ही कल्पनाशील वाले होते हैं। इनके अपनी ख्वाबों की दुनिया होती है, ये अपने लेवल पे सोचते हैं और अपने ख्वाबों में ही जीते हैं। इनको हमेशा लगता है कि जो हम ख्वाब देख रहे हैं वो हमारे ज़रूर पूरे होंगे। इन लोग जो हैं ये समाज में बहुत ही लोकप्रिय होते हैं। कहीं ना कहीं इनको समाज बहुत चाहता है और ये अपनी कल्पनाओं की दुनिया से बहुत जल्दी बाहर नहीं निकल पाते। कान के तिलों पे एक धारणाएं और हैं कि कई बार ऐसा लोग मानते हैं कि जिन लोगों के कान में तिल होते हैं ऐसे लोगों की अल्प आयु होती है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि ये माना जाता है कि जिन लोगों के कानों में तिल होते हैं कहीं ना कहीं दीर्घायु होते हैं। तो इस संशय से भी आप बिल्कुल दूर रहिए।
अब हम बात करते हैं होठों पर जिन लोगों को तिल होता है। तो अभी हम बता रहे हैं आपको अपर लिप्स यानी कि ऊपर के हिस्से के होंठ में जिन लोगों को तिल होता है, तो ऐसे स्त्री एवं पुरुष के अगर राइट तरफ में तिल होता है तो ऐसे लोगों के जीवन साथी के साथ इनके बहुत ही प्रेमपूर्ण रिश्ते माने जाते हैं और इनके बीच संबंध भी बहुत अच्छे होते हैं और इन दोनों की आपस की ट्यूनिंग भी बहुत अच्छी मानी जाती है। इसके विपरीत अगर होंठों के बाएं यानी कि लेफ्ट तरफ में तिल होता है अपर लिप्स में ऊपर की तरफ, तो ऐसे लोगों के जीवन साथी के साथ हमेशा मतभेद बना रहता है और इनके बीच का जो तालमेल है उसमें हमेशा कमी देखने को मिलती है।
अब हम बात करते हैं निचले हिस्से के होंठों पे तिल पे, यानी कि जो हमारा लोअर लिप्स है, अगर यहाँ पर तिल होता है तो ऐसे लोग कैसे होते हैं। ऐसे लोग प्रायः खाने के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं, पर अपने दिल में कोई बात पचा के नहीं रखते। ये बातूनी भी बहुत होते हैं और अगर हम इनको कोई भी बात बताएंगे तो ये किसी न किसी को बता ही देते हैं। अब हम बात करते हैं कि जिन लोगों के कंठ पर तिल होता है, यानी कि जो गर्दन में जो हमारी कंठ जिस जगह पे है उस जगह पर अगर लोगों को तिल होता है तो ऐसे लोग अच्छे आवाज़ के मालिक माने जाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी आवाज़ के व्यवसायिक इस्तेमाल कर सकते हैं। संगीत और गाने का भी ये लोग बहुत शौक़ रखते हैं और ये लोग बातचीत करने के भी बहुत धनी होते हैं और बहुत अच्छे बिजनेसमैन माने जाते हैं। अब हम बात करते हैं माथे पे जिन लोगों का तिल होता है, तो जिस भी व्यक्ति के माथे के राइट तरफ या लेफ्ट तरफ कहीं पर भी तिल होता है, ऐसे लोग धन तो बहुत कमाते हैं लेकिन भोग विलास की चीज़ों में धन खर्च कर देते हैं, इसलिए कई बार इनको आर्थिक परेशानियों का भी सामना करना पड़ता है और कई जगहों पर ये बेफिजूल का दिखावा करते हैं और अपने धन को नष्ट कर देते हैं। छाती पर तिल, छाती पे दाहिने तरफ यानी कि राइट तरफ तिल होना शुभ माना जाता है। अगर ये लड़कियों को होता है तो ये बहुत ही प्यारी मानी जाती हैं, अगर ये पुरुषों को होता है तो बहुत भाग्यशाली होता है। छाती के बाएं तरफ यानी कि लेफ्ट तरफ अगर तिल हो तो पत्नी पक्ष की ओर से थोड़ा असहयोगों की संभावनाएं रहती है। छाती के मध्य भाग में अगर सेंटर में तिल होता है तो ये सुखी जीवन को दर्शाता है और यदि किसी भी लड़की के हृदय पे तिल होता है तो ये बहुत ही सौभाग्यवती मानी जाती है।
पैरों पर तिल, अब जिन भी व्यक्ति के पैरों पर तिल होता है ऐसे लोग यात्रा के शौकीन होते हैं। दाएं पैर यानी कि राइट पैर में तिल हो तो ऐसे लोगों की यात्राएं किसी उपदेश को लेकर होती है और अगर बाएं पैर लेफ्ट पैर पे तिल हो तो ऐसे लोग निरुपदेशी यात्रा करते रहते हैं। अगर राइट पैर के अंगूठे या एड़ी पे तिल हो तो ऐसे लोगों को कई बार विदेश यात्राएं भी देखने को मिलती हैं और अगर लेफ्ट पैर के अंगूठे या एड़ी पे तिल हो तो ऐसे लोगों को यात्राओं में थोड़ा कष्ट अवश्य होता है। जब भी हम तिल पर बात करते हैं तो एक बात आप सभी जानते होंगे कि जब भी राइट तरफ में तिल होता है ये जेंट्सों के लिए शुभ माना जाता है और जब भी लेफ्ट तरफ तिल होता है तो ये लड़कियों के लिए बहुत शुभ माना जाता है। बहुत कम और कॉमन ऐसे तिल होते हैं जो कि एक तरीके से सभी के लिए अच्छे माने जाते हैं। तो आज हमने आपको कुछ तिल से जुड़ी हुई बहुत खास बातें बताई हुई हैं कि कौन से तिलों के क्या इंपॉर्टेंस है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो पांच भाग्यशाली लोगों के तिल पे भी हमने एक वीडियो बनाया है, आप उसको जाके देख सकते हैं। आप हमारे साथ जुड़े रहिए, मैं काम की बातें लाता रहूँगा। तब तक के लिए नमस्कार।